नमस्कार सातियों ये सत्र मौसम से तो जुड़ा हुआ है अब दिल्ली में भी वर्षापना दस्तक देना प्रारम किया है तिगी फिर भी नब बहार की गर्मी कम हो रही है और पता नहीं अंदर भी गर्मी कम होगी की नहीं होगी ये कालखन एक प्रकार से बहुत महत्वपून है ये आज़ादी के अमरित महुत्षब का कालखन है पंदरा अगस का विशेश महत्वप है और आने वाले पटीज साल के ये देश जब शताब्दी मनाएगा तो हमारी पटीज साल की यात्रा कैसी रहे हम कितनी तेज गती से चले कितनी नई उचाईयों को पार करे इसके संकल्प लेने का एक कालखन है और उन संकल्पों के प्रती समर्पित हो करके देश को दिशा देना सदन देश का नित्तुत्व करे सदन के सभी मान्य सदस्य राष्ट में नई उर्जा भरने के लिए निमित्त बने उस अर्थ में ये सत्र भी बहुत महत्वपून है ये सत्र इसले भी महत्वपून है कि इसी समय राष्ट्पतिपद और उपराष्ट्पतिपद के चुनाव हो रहे हैं आज मत्दान भी हो रहा है और इसी कालखन में देश को नए राष्ट्पति नए उपराष्ट्पति उनका मारदर्शन प्रारंब होगा हम हमेशा सदन को समवाद का एक सक्षम माध्यम मानते हैं जहां खुले मन से समवाद हो जरुत पड़े तो वाद विवाद हो आलोचना भी हो बहुत उत्तम प्रकार का एनालिजिस करके चीजों का बारिकियों से विश्ट्लेशन हो ताकि नीती और निनयों में बहुती सकारात्म योगदान हो सके मैं सभी आदानिय सांसदों से यही आगर करूँगा कि गहन चिंतन गहन चर्चा उत्तम चर्चा और सदन को हम जितना ज्यादा प्रोडक्टिव बना सके सदन को जितना ज्यादा फूटफुल बना सके उसलिए सब का सयोग हो और सब के प्रयास से ही लोक्तंतर चलता है सब के प्रयास से ही सदन चलता है सब के प्रयास से ही सदम उत्तम नेने करता है और इसलिए सदन की गरिमा बढ़ाने के लिए भी हम सब अपने कर्तवियों का निर्वा करते हुए इस सत्र का राष्ट हिट में सरबाती को प्योग करें और हर पल याद रखे कि आजहदी के लिए जिनों ने अपनी जवानी खपा दी अपना जीवन खपा दिया जिन्द की जेलों में काटी कुछ ने शहादत सुकार की उनके सपनों को ध्यान में रखते हुए और जब पंदर आगज सामने है तब सदन का सरबादिक 17 प्योगों यही मेरी सबसे प्रार्तना है आप सब का भी बहुत बहुत धन्यवाद